हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Edelweiss के बारे में। ज़्यादा समय नहीं लेते हुए यहाँ पे एक रेजिस्टेंस नज़र आ रहा है 100.50 के पास, यहाँ पे आप देख सकते हैं। सो ये एक लेवल है जिस पे नज़र रखने की ज़रूरत है। अगर ये लेवल क्रॉस होता है, इसके ऊपर अगर क्लोजिंग देता है ये काउंटर, तो यहाँ से 20 से 30 रुपये का अपसाइड और देखने को मिल सकता है। बट आरएसआई काफ़ी ऊपर है, हो सकता है कि यहाँ पे रेजिस्ट होके दोबारा नीचे की तरफ आए। अगर ये 1992 के पास आता है तो फिर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगी एंड वहाँ पे अगर वहाँ से रिवर्सल देखने को मिलता है तो फिर अगली बार 101 ज़रूर क्रॉस हो सकता है और इस बार भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। सो 101 पे नज़र रखें, अगर 101 क्रॉस होता है तो फिर 130 का टारगेट इजी टारगेट लग रहा है Edelweiss में। स्टॉप लॉस अगर आप रखना चाहें तो 88, 89 के पास रख सकते हैं। सो 101 पे नज़र रखिए Edelweiss के लिए। अगर 101 के ऊपर क्लोजिंग बेसिस बोल रहा हूँ, जाके आएगा तो मतलब नहीं है। अगर क्लोज होता है 101 के ऊपर डेली चार्ट पे तो एक पॉजिटिव अपसाइड देखने को मिल सकता है। बात करूँ अगर मूविंग एवरेज की और सुपर ट्रेंड की, तो तीनों ही अभी पॉजिटिव है। सुपर ट्रेंड और मूविंग एवरेज पे आप देखेंगे तो 86 पे आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं। सो 101 और 86 इन लेवल्स का नज़र रखिए Edelweiss में। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.